So hello and welcome everyone to our YouTube channel Formula Machine. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम Paradox 2025 से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आ गए हैं। तो जो भी स्टूडेंट्स Paradox 2025 में जाने की सोच रहे हैं, चाहे वो फाउंडेशन के हों, क्वालिफायर्स के हों, बीएस डिग्री के हों, बीएससी डिग्री के हों, किसी भी लेवल के अगर आप स्टूडेंट हैं और आप भी Paradox 2025 में जाने की सोच रहे हैं, तो आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आ गई है कि आप एज एन स्टूडेंट ना होकर as an coordinator, as an volunteer आप Paradox 2025 में जा सकते हैं। इसके लिए आपकी रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो चुकी है। तो आपको आई थिंक मेल आया होगा, अगर मेल आपको नहीं आया है तो कुछ दिन में आपका मेल आपको मिल जाएगा। अब मैं आज की वीडियो में यही सारी चीज़ें क्लियर करूंगा कि Paradox 2025 में डिपार्टमेंट कौन-कौन से हैं और आप किन-किन डिपार्टमेंट्स में as an coordinator, as an volunteer या एज एन सुपर कोऑर्डिनेटर बन के जा सकते हैं और आपको इन सारी चीज़ों से बेनिफिट क्या होने वाली है। ओके, तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली अगर हम बेनिफिट की बात कर लेते हैं, अगर आप Paradox 2025 में जा रहे हैं और आप मान के चलिए कि आप कोऑर्डिनेटर के रोल के लिए सेलेक्ट हो गए हैं या फिर आप मान के चलिए वॉलंटियर के रोल के लिए सेलेक्ट हो गए हैं, तो आपको बेनिफिट क्या होगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपको बेनिफिट होने वाली है, आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा Paradox टीम की तरफ से, IITM जहाँ पे मेंशन होगा, Paradox जहाँ पे मेंशन होगा, आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा। Paradox का इवेंट क-, खत्म होने के बाद Paradox के लिए आपको एक अलग से आइडेंटिटी कार्ड मिलेगा जो कि नॉर्मल स्टूडेंट्स के पास नहीं रहेगा। आइडेंटिटी कार्ड के पास भी कुछ पावर्स रहेंगी, आप कहीं भी जा सकते हैं उस कार्ड को लेके। ओके, थर्ड थिंग जो आपकी आती है कि आप अपने डिपार्टमेंट की तरफ से, जिस भी डिपार्टमेंट पे आप हैं, आपको वहां से अच्छे खासे एक्सपीरियंस मिलेंगे। आपकी वहां पे थोड़ी सी एक वैल्यू रहेगी, अदर स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में आपकी वैल्यू थोड़ी सी वहां पे ज़्यादा रहेगी। ओके, आप प्रोफेसर्स या फिर कोऑर्डिनेटर्स अपने पीओडीज हैं, उन लोग से आराम से बात कर सकते हैं, उन लोग से मिल सकते हैं, उनसे अपने डाउट्स या फिर कोई भी चीज़ अगर आपको डिस्कस करनी है तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और एक जो लास्ट वाला हमारा बेनिफिट रहता है, कुछ डिपार्टमेंट्स में, यस कुछ डिपार्टमेंट्स में Paradox टीम हमें पहले ही बुला लेती है। जो कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, वॉलंटियर्स होते हैं या फिर जो सुपर कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, उन लोगों को पहले ही बुला लेती है Paradox की टीम, जो कि आपका 3 दिन, 4 दिन या फिर 5 दिन भी हो सकता है। 5 दिन पहले आपको बुला लिया जाए, 3 दिन 4 दिन पहले आपको बुला लिया जाए, तो ऐसा कुछ केसेस में होता है, कुछ डिपार्टमेंट्स में होता है। अब कुछ डिपार्टमेंट्स में जैसे आपका कल्चरल होता है, आप वहाँ पे कल्चरल में जैसे डांस हो गया, आपका ड्रामा हो गया, तो इन लोग को रिहर्सल के लिए थोड़ी सी टाइम चाहिए होता है, तो इन लोग को थोड़ा सा पहले बुला लिया जाता है। ओके, अब ये आपका डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट वेरी करता है। अब आप जिस भी डिपार्टमेंट में जा रहे हैं आपको वहां पे पता करना होगा आपको कितने दिन पहले बुलाया जाता है, आपको पहले बुलाया भी जाता है या फिर आपको सेम डे बुलाया जाता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें थी इसके बेनिफिट्स। अब हम देख लेते हैं इस फॉर्म को भरना कैसे है। तो यहाँ पे आपको आई थिंक मेल आया होगा रिक्रूटमेंट Paradox 2025 का। तो यहाँ पे आप सुपर कोऑर्डिनेटर, कोऑर्डिनेटर या फिर वॉलंटियर बन के जा सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दी गई हैं, कौन कौन से रोल्स हैं मैं आपको पहले ये बता देता हूँ, देन सॉरी कौन कौन से डिपार्टमेंट से मैं पहले आपको वो बता देता हूँ, देन उसके बाद हम सीधा चलते हैं कि आपको फॉर्म को भरना कैसे है। तो यहाँ पे डिपार्टमेंट्स आ चुके हैं। पहला सेल्स एंड मार्केटिंग का डिपार्टमेंट है, तो इसमें ज़्यादातर स्टूडेंट्स सेम डे ही जाते हैं Paradox में, मतलब जिस दिन से आपका Paradox स्टार्ट हो रहा है आप उसके एक दिन पहले या फिर उसी दिन आपको सेम डे ही बुलाया जाता है। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना रहता है, इसमें आपको स्टॉल्स देखने रहते हैं और सारी वहाँ पे जो चीज़ें रहती हैं फाइनेंशियल चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपको मैनेज करनी होती हैं। ओके, तो मेनली इसमें सेल्स आपको कराना होता है, मार्केटिंग वाली चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपको मैनेज करनी होती हैं। अब आ गया हमारा नेक्स्ट थिंग कल्चरल का। कल्चरल में आपका यहाँ पे प्रोडक्शन होता है, जैसे आपका ड्रामा हो गया, म्यूजिक हो गया, डांस हो गया, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमारी कल्चरल एक्टिविटीज़ वहाँ पे अरेंज होती हैं Paradox में अपने। तो आपको इन्हीं सारी चीज़ों को देखना होगा। आप जिस भी इवेंट में आपको इवेंट प्लानिंग करनी होगी, इवेंट को अपने मैनेजमेंट करना होगा, आपको सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। ओके, नेक्स्ट आता है अपना स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट। स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में जैसे आपका क्रिकेट हो रहा है, वॉलीबॉल हो रहा है, बैडमिंटन हो रहा है, और भी जो आपके आउटडोर स्पोर्ट्स होते हैं या फिर जो आपके इंडोर स्पोर्ट्स होते हैं, आपको ये सारी चीज़ें देखनी होंगी। आप इसके कोऑर्डिनेटर रहेंगे या फिर वॉलंटियर रहेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ेंगी अच्छे से। ओके, तो ये अपना स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हो गया। देन आपका टेक्निकल एंड इवेंट डिपार्टमेंट हो गया। तो टेक्निकल एंड इवेंट डिपार्टमेंट जैसे कि अपने हैकाथॉन्स होते हैं, कोडिंग के कॉम्पिटिशन्स होते हैं, तो आप इन सारी चीज़ों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और एक और चीज़ मैं बता दूं, क्वालिफायर्स के, सॉरी क्वालिफायर्स कह रहा हूँ मैं यहाँ पे, आप किसी भी किसी भी लेवल के स्टूडेंट हैं, जैसे फाउंडेशन हो गए, फाउंडेशन के बाद डिप्लोमा हो गए, बीएससी डिग्री, बीएस डिग्री, तो आप इसके लिए किसी भी लेवल पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी बाउंडेशन, कोई भी रेस्ट्रिक्शंस यहाँ पे है नहीं वैसी। ओके, देन उसका आपका आ गया सेंट्रल इवेंट्स का आपका डिपार्टमेंट हो गया, डीजे नाइट्स हो गए, इनॉग्रेशन सेरेमनी हो गया। इन लोग के लिए अलग से यहाँ पे एक वॉलंटियर्स रहते हैं, कोऑर्डिनेटर्स रहते हैं। देन उसका आपका एफआरबी डिपार्टमेंट हो गया, facilities and requirement department. Then उसके बाद स्टूडेंट्स रिलेशंस डिपार्टमेंट आपका आ गया, मल्टीमीडिया डिपार्टमेंट आ गया, जो कि आपकी सारी सोशल मीडिया हैंडल्स को मैनेज करते हैं। वीडियो एडिटिंग आपकी हो गई, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं मल्टीमीडिया डिपार्टमेंट में। एकोमोडेशन डिपार्टमेंट आपका आ गया। एकोमोडेशन जो आपके मतलब मान के चलिए four to five thousand students आपके Paradox में जाते ही जाते हैं, तो उन लोग की एकोमोडेशन को मैनेज करने के लिए भी कुछ वॉलंटियर्स, कुछ कोऑर्डिनेटर्स लगते हैं, तो वो लोग आपके एकोमोडेशन डिपार्टमेंट में आ जाते हैं। ओके, यहाँ पे आपका स्पॉन्सरशिप डिपार्टमेंट आ गया। स्पॉन्सरशिप, स्पॉन्सरशिप डिपार्टमेंट में आपको स्पॉन्सर्स फाइंड करने होते हैं, आपको स्पॉन्सर्स अपने थ्रू खोजने होते हैं। ओके, देन आपका आउटरीच एंड हॉस्पिटैलिटी डिपार्टमेंट आ गया, जो आपके गेस्ट वहाँ पे आते हैं उन लोग को आपको अच्छी हॉस्पिटैलिटी देनी होती है, तो उन लोग का सारा अरेंजमेंट आपको खुद से करना होता है, खुद से तो नहीं करना होता है बट आपको वहाँ पे सारी चीज़ें बताई जाती हैं, तो आपको ये सारे अरेंजमेंट्स खुद मतलब करने होते हैं। ओके, देन आपका वेब ऑप्स आ गया और यहाँ पे सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट हो गई। तो आई थिंक मैंने आपको सारे डिपार्टमेंट्स बता दिए हैं। अब आपको अप्लाई कैसे करना है मैं आपको ये सारी चीज़ें बता देता हूँ। ओके, अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अपने ईमेल, ऑफिशियल ईमेल से लॉगिन करना है। आपको यहाँ पे अपना नेम डालना है, कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। आप जिस भी ब्रांच से कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के अगर आप हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स डालिए, डेटा साइंस के अगर आप हैं तो डेटा साइंस यहाँ पे डालिए। जिस लेवल में आप यहाँ पे पढ़ते हैं, BSc, BS, diploma, foundation, age अपनी यहाँ पे आप डाल दीजिए। देन आप यहाँ पे जिस भी लेवल के स्टूडेंट हैं, ओके, फुल टाइम अगर आप इस डिग्री को कर रहे हैं तो फुल टाइम डाल दीजिए, डुअल डिग्री कर रहे हैं, इंटर्नशिप कर रहे हैं, वर्किंग प्रोफेशन है तो आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे डाल दीजिए। कितना टाइम आप दे सकते हैं Paradox टीम को, कितना टाइम आप दे सकते हैं इवेंट से पहले, ये सारी चीज़ें आप इनको बता दीजिए। अगर आप IITM के कैंपस के पास रहते हैं तो कितना दूर रहते हैं IITM के आप कैंपस से, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे बता दीजिए। ओके, देन आप किस लैंग्वेज में फ्लुएंट हैं, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिख दीजिए। आपने क्या पहले आपके पास कुछ भी एक्सपीरियंस है पहले का, आपके पास आपने अपने कॉलेज में कभी भी कुछ ऐसे इवेंट्स होस्ट किए हैं या फिर ऑर्गेनाइज कराए हैं, तो आप यहाँ पे वो सारे अपने एक्सपीरियंस लिख सकते हैं। Paradox 24 में अगर आप गए थे, आपको कोई एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे वो सारी चीज़ें भी लिख सकते हैं। आप ऐसे ऐसे करके और सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें तो आप यहाँ पे भर सकते हैं। यहाँ पे वही चीज़ें आप किसी भी IITM की सोसाइटी में, हाउस में या फिर यूएचसी में आप मेंबर थे, क्लब में आप कोई मेंबर हैं, कोर मेंबर हैं, कोऑर्डिनेटर हैं, अगर आप कुछ भी हैं तो आप यहाँ पे वो सारी चीज़ें मेंशन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की प्रोफाइल आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। ओके, और आपको किस डिपार्टमेंट में जाना है तो आपके डिपार्टमेंट्स कुछ इतने हैं, मैंने आपको सारी चीज़ें अभी यहाँ पे क्लियर कर दी हैं। ओके, तो आपको जिस भी डिपार्टमेंट में जाने का मन है आप उस डिपार्टमेंट को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपका एक इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू में अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं देन आपको Paradox की टीम में रख लिया जाएगा। ओके, तो आई थिंक मैंने आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। आपको फॉर्म कैसे भरना है, डिपार्टमेंट्स कितने हैं, कौन-कौन सी पोस्ट आपको मिल सकती हैं और आपके बेनिफिट्स क्या-क्या होने वाले हैं। अब कुछ लोग पूछेंगे भैया किन स्टूडेंट्स को पहले बुलाया जाता है, तो पहले आपके दो ही तीन डिपार्टमेंट्स में बुलाया जाता है, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को सेम डे ही बुलाया जाता है। ओके, तो आप अप, अपने कोऑर्डिनेटर से पता कर सकते हैं या फिर अपने डिपार्टमेंट के जो हेड होंगे उनसे आप पता कर सकते हैं। ओके, तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर इसके अलावा भी कोई डाउट आता है तो आप आके WhatsApp Discussion group में पूछ सकते हैं या फिर आपके आप कमेंट सेक्शन, लिंक्डइन, इंस्टा पे मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे उसका आंसर कर दूंगा। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.